हेलो फ्रेंड्स, टाइफाइड टेस्ट जिसे टाइफाइड रैपिड टेस्ट भी कहा जाता है, मानव सीरम या प्लाज्मा में साल्मोनेला टाइफी और पैराटाइफी की एंटीबॉडी का पता लगाने के लिए एक टेस्ट है। इसका उद्देश्य स्क्रीनिंग टेस्ट के रूप में साल्मोनेला टाइफी और साल्मोनेला पैराटाइफी की इन्फेक्शन को डायग्नोस करना है। आप जानते हैं कि टाइफाइड और पैराटाइफाइड बुखार क्रमशः साल्मोनेला टाइफी और साल्मोनेला पैराटाइफी के कारण होने वाला बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, जो दूषित भोजन और पानी के सेवन से फैलता है। प्रचलित विडाल टेस्ट के विपरीत टायफीडॉट टेस्ट एक सिंपल और फास्ट लैब टेस्ट है, जो एक साथ साल्मोनेला टाइफी और पैराटाइफी आईजीजी और आईजीएम एंटीबॉडी का पता लगाता है। इसके लिए एक कैसेट या कार्ड उपयोग में लिया जाता है। जब पर्याप्त मात्रा में सीरम या प्लाज्मा को कैसेट या कार्ड में डाला जाता है तो कैपिलरी एक्शन द्वारा यह सीरम माइग्रेट होता है और यदि टेस्ट सैंपल में आईजीजी या आईजीएम एंटीबॉडी मौजूद है तो वह एक लाल रंग की लाइन या बैंड बनाता है जो साल्मोनेला टाइफी या साल्मोनेला पैराटाइफी की इन्फेक्शन का संकेत देता है। तो अब सवाल उठता है कि इसके रिजल्ट को कैसे समझे। तो देखिए, यदि टेस्ट कैसेट में केवल सी पर लाइन होती है और दोनों टेस्ट लाइन एम और जी में लाइन की अनुपस्थिति होती है तो इसका अर्थ है कि सैंपल में साल्मोनेला टाइफी या पैराटाइफी एंटीबॉडी नहीं है, अर्थात टेस्ट नेगेटिव है। दूसरा, यदि सी लाइन के साथ यानी सी लाइन तो बनेगी ही, साथ में एम लाइन बनती है या जी लाइन बनती है या एम और जी दोनों ही लाइन बनती है तो टेस्ट को पॉजिटिव कहा जाता है। तो अब इसको भी समझने की ज़रूरत है। यदि केवल सी के साथ एम लाइन बनती है तो यह वर्तमान में साल्मोनेला टाइफी या साल्मोनेला पैराटाइफी के इन्फेक्शन को बताता है, अर्थात एक्टिव इन्फेक्शन है। और यदि केवल जी लाइन विकसित होती है तो टेस्ट साल्मोनेला टाइफी या पैराटाइफी आईजीजी एंटीबॉडी की उपस्थिति को इंगित करता है, जो बताता है कि टाइफाइड का एक्टिव इन्फेक्शन नहीं है। यदि दोनों लाइन एम और जी दिखती है तो ये साल्मोनेला के एक्टिव इन्फेक्शन को दिखाता है, जिसको हुए काफ़ी दिन हो चुके हैं। Thank you.